आज कच्चे नारियल से हम ऐसी डिश बनाएंगे जिसे खाने के बाद पूरी दुनिया आपकी फ़ैन हो जाएगी और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक कच्चा नारियल लेंगे और नारियल में नेचुरली ऐसे तीन होल आते हैं, उसमें का एक होल हमें खोल लेना है। नारियल में ऐसा होल बनाने के बाद इसमें का पूरा पानी हमें निकाल लेना है। ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो नारियल में का पूरा पानी हम बड़े आसानी से यहाँ पर निकाल सकते हैं। नारियल में बहुत ही अच्छे क्वांटिटी में ये पानी निकला है। हम रेसिपी में आगे बढ़े इससे पहले आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि दुनिया के किस कोने से या फिर किस शहर से आप मेरा वीडियो देख रहे हो, ताकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका शुक्रिया कर सकूं। तो इस वीडियो का thanks जाता है सुनील कुमार सिंह जी को। तो अब रेसिपी में आगे बढ़ते हैं। अब ये नारियल हमें कुकर में रख देना है। कुकर में मैंने थोड़ा सा दो तीन ग्लास पानी डाल दिया था और अब इसका ढक्कन हमें लगा देना है। तो दो विसल्स हमें यहाँ पर नारियल की लेनी है और डरिए मत, यहाँ पर ये पूरी सेफ मेथड है, आपका कुकर बिल्कुल भी नहीं फटेगा। ये मैंने घर पे बहुत बार ट्राई किया है। तो यहाँ पर अपने आप कुकर ठंडा होने के बाद हम नारियल को निकाल लेंगे और आप देख सकते हो नारियल के ऊपर ऐसी तीन लाइन्स आती है, तो उसी लाइन पे हमें कोई भारी चीज़ से यहाँ पर मारना है। ऐसा करने से आपका नारियल बड़ी आसानी से टूटेगा। और अब चाकू या फिर चम्मच की मदद से आप नारियल अंदर से निकाल सकते हो। यहाँ पर मैं नारियल के छिलके भी उतार रही हूँ, तो जिससे हम आलू के छिलके उतारते हैं उसी से नारियल के छिलके भी आसानी से निकल जाएंगे। अब ये नारियल को हमें बारीक पीसेस में कट करना है। तो इस तरह से मैं नारियल के छोटे-छोटे टुकड़े कर रही हूँ। आप देख सकते हो मैंने पूरे नारियल के टुकड़े कर लिए। अब ये मिक्सी जार में लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे, करीब आधा कटोरी, और इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आपको ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा दूध और डाल सकते हो। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में एक लीटर दूध लिया था और उसे गर्म कर लिया। उसे थोड़ा गर्म करने के बाद हमने जो नारियल का पेस्ट बनाया था दूध के साथ, वो इसमें डालकर इस दूध को हमें पकाना है। हमें तब तक पकाना है जब तक ये क्वांटिटी में थोड़ा हाफ ना हो जाए। हमें बस इसकी क्वांटिटी रिड्यूस करनी है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया था, उसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया और इसका एक पेस्ट बना दिया। अब ये पेस्ट हमें इस दूध में डालना है और इसे लगातार चलाते रहना है ताकि हमारा दूध नीचे से लगे ना। और इसे अच्छे से कुक करने के बाद इसमें थोड़ा सा मैंने इलायची का पाउडर भी डाला था और साथ ही साथ मैंने इसमें एक कटोरी शक्कर डाली थी। अब इसे हमें कुछ देर के लिए पकाना है और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही रहनी चाहिए। इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारी कच्चे नारियल से बनी हुई खीर तैयार है। तो कोई भी स्पेशल ओकेजन पे ये खीर बनाकर ज़रूर से ट्राई करना। और हाँ, साउथ इंडिया में ये डिश बहुत ही फेमस। आप इस खीर को गर्मा-गर्म भी खा सकते हैं या फिर इसे फ्रिज में दो घंटे के लिए ठंडा कर कर भी खा सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर आप इसे ठंडा करके सर्व करोगे तो इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो आप भी अपने घर पर ये नारियल की खीर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपकी यहाँ की खीर कैसी बनी थी।